आदाब, आप देख रहे हैं वायर का बेहद ख़ास प्रोग्राम Adbaistan. आज हमारे साथ बातचीत के लिए बेहद ख़ास मेहमान हैं उर्दू के मुमताज़ फ़िक्शन नवीस ख़ालिद जावेद, जो इन दिनों उर्दू में अपने नावल नेमत–ख़ाना की वजह से सुर्खियों में है। शायद आप जान रहे हों कि इसको इन दिनों जेसीबी प्राइज़ से नवाजा गया है। तो आज हम इस नावल के बारे में भी बातचीत करेंगे और बहुत सारे दूसरे पहलुओं को भी जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम आपका इस्तकबाल करें, स्वागत करें अपने प्रोग्राम में, और उसके बाद मतलब मुबारकबाद दें हम आपको और अपने आप को भी मुबारकबाद दें कि उर्दू में बल्कि हिंदुस्तानी साहित्य में एक तरह से बड़ा वाक़या है। मैं इसको गैर मामूली वाक़या कहूँगा कि जेसीबी जैसा एक प्राइज़ मिला है और उसकी वजह से अब शायद उर्दू के लिए एक नए तरह का रीडरशिप या नए तरह के ऑडियंस की भी बात मुमकिन हो हो पाए। और मैं ये भी बताता चलूँ कि आप उस तरह से तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं, क्योंकि आपकी चीज़ें पहले भी पढ़ पढ़ी जाती रही हैं, चाहे वो कहानियों की सूरत में हो, नावल की सूरत में हो। और ख़ास तौर से जिस नावल पर जेसीबी प्राइज़ मिला है नेमत–ख़ाना, हम उस पर बात करेंगे और आप दूसरी तरफ भी झांकने की कोशिश करेंगे जो, जो आपने लिखे हैं, कहानियाँ लिखी हैं या अदबी मज़ामीन जो साहित्यिक एक तरह से कह लें हम के जो लेख हैं उस पर भी बात करेंगे। इन सब से पहले मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा हमारे लिए उस दुनिया को याद करें जहाँ मतलब एक तरह से आपने अपना बचपन बिताया होगा या आपकी एक उसके बाद एक तालीमी सिलसिला चला मतलब <clears throat> रहा होगा और फिर बाद में जाके कहीं ना कहीं लिखने पढ़ने की शुरुआत हुई होगी।
जी।
जी, तो मैं चाह रहा हूँ कि
बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने मुझे यहाँ याद किया और मुझे ये मौका दिया कि मैं कुछ बातें आपसे कर सकूँ। तो देखिए, मैं जो एक जो जिस ख़ानदान में मैंने आँख खोली वो एक इल्म अदब का गहवारा था। ये यूपी का एक शहर है बरेली, तो मेरा ताल्लुक़ बरेली से है, बाकायदा शहर बरेली से मेरा ताल्लुक़ है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और जो मेरा ख़ानदान या जो भी घर है मेरा, तो मेरे वालिद ख़ुद अच्छे शायर थे।
हम्म, हम्म।
मोहम्मद वली ख़ान आपका नाम था और वो अज़ीज़ तख़ल्लुस करते थे, मोहम्मद वली ख़ान अज़ीज़।
जी। जी।
और ननियाल भी मेरी जो थी वो वो भी एक आप उसको ख़ानवादा कह सकते हैं, और एक पूरा ख़ानवादा था।
इल्मी अदबी खानवादा जी। हाँ। हम्म।
और बहुत लोग वाकिफ़ हैं, उर्दू के भी वाकिफ़ हैं लोग और दूसरी ज़बानों के लोग मतलब वाकिफ़ हैं।
हम्म।
अबू फ़ज़ल सिद्दीक़ी, तो अबू तो अबू फ़ज़ल सिद्दीक़ी हमारे सगे मामू थे।
हम्म। जी जी। हम्म।
और हमारी दो खालाएँ
हम्म हम्म।
उर्दू की पॉपुलर राइटर थीं, जो कि ख़वातीन की, जैसे फ़ातिमा अनीस थीं, फ़ातिमा नफ़ीस थीं, इन लोगों के बड़े नावल उस ज़माने में मशहूर हुए।
हम्म। अच्छा। हम्म। बल्कि अबुल फ़ज़ल साहब पर तो आपने बड़ा अच्छा मज़मून लिखा भी है वो मैं हाँ।
पाकिस्तान जी जी, वो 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 मेरा उस ख़ानदान से ताल्लुक़। मेरी वालदा ख़ुद भी जो थीं वो शायरा थीं और साहिब दीवान शायरा थीं, लेकिन शायर शायर नहीं हो पाया।
हम्म। हम्म। अच्छा। नहीं हो पाया हाँ।
और वो एक साल का ही था जब मेरा मतलब वो मेरी वालदा का इंतकाल हो गया तो मैं एक साल का था।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म।
तो मेरे वालिद ने दूसरी शादी नहीं की और उस वक्त उनकी उम्र पच्चीस साल थी।
हम्म। अच्छा।
और वो ज़माना आप ले जाइए कि एक पूरा वो अब से पहले कि कोई ऐसा कोई मसला भी नहीं था शादी के लिए और अच्छी नौकरी में थे, सेल टैक्स में नौकरी करते थे।
नहीं था हाँ। हम्म।
लेकिन वो उन्होंने मेरी परवरिश की। तो अब हमारे घर का जो माहौल है पूरा का पूरा जो हाँ, वो वो हमारे दो फूफिएँ और हमारे चचा और हमारे ताया और पूरा एक जॉइंट फैमिली थी हमारी।
हम्म। हम्म
और उसमें खेल कूद की गुंजाइश बहुत कम थी, बल्कि ये था कि रिसाले आ रहे हैं तो आँख खोली तो बीसवीं सदी और शमा, ये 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 मतलब रिसाले आ रहे हैं या इब्न सफ़ी के नाविल आ रहे हैं और उनकी एक इज्तिमाई क़िराअत हो रही है, एक कलेक्टिव रीडिंग उनकी हो रही है।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
वो कोई आदमी पढ़ के सुना रहा है और बाकी सब बैठे हुए सुन रहे हैं।
बैठे जी।
आलम यह था कि घर में जो और कोई भी मेहमान आ गया या कोई पड़ोस से आ गए तो वो भी सुन रहे हैं उसको बैठे हुए कि भाई क्या है।
हम्म।
ये माहौल था हमारा कि मेरी जो रूशनासी हो गई अदब से, वो उस वक्त से हो गई जब मुझे लिखना भी नहीं आता है।
हम्म। हाँ।
यानी जो सुने गए लफ्ज़ हैं, जो कोई मुझे पढ़कर सुना रहा है, तो वो मेरी पूरी, यानी आप समझिए कि हमने तिलिस्म में होशरुबा पूरी मैंने जो है वो सुनी है अपने मतलब वालिद के ज़रिए कि वो बैठ के सुना रहे हैं मुझे अमर अय्यार के किस्से, अफरासियाब के किस्से।
हम्म। हम्म। जी। अच्छा। हम्म। हम्म।
तो वो पूरा माहौल मेरा, तो उसमें होते होते हो जब वो एक माहौल भी था और कुछ विरसे में भी आपको कुछ मिलता है, तो लिहाजा आठ साल की उम्र रही होगी मेरी जब मेरी एक कहानी बाकायदा छप गई।
हम्म। मिलता है जी। हम्म। अच्छा। हाँ।
हाँ, आठ साल की उम्र में मैंने एक कहानी लिखी, बच्चे बच्चों की कहानी है, बच्चे की कहानी है।
हम्म
तो मिलाप एक अखबार निकला करता था दिल्ली से, डेली मिलाप, रणबीर उसको निकाला करते थे।
जी जी। हम्म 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 हम्म।
उनके बच्चों के मैगज़ीन सेक्शन में वो कहानी बाकायदा शाये हुई।
अच्छा। हम्म।
वो मेरी पहली तहरीर है। उसके बाद मैंने बहुत सी चीज़ें जो हैं वो खिलौना में मेरी चीज़ें छपी बच्चों की, धीरे धीरे उम्र बढ़ती चली गई।
हम्म। जी।
और लेकिन ये कि मैं ये बता दूं कि उर्दू मेरा स्कूलिंग सब्जेक्ट नहीं रहा था तब, तो मैं साइंस का स्टूडेंट था, तो मैंने बीएससी किया और बीएससी में भी मैथमेटिक्स और फिज़िक्स मेरे बड़े मतलब बहुत ही पसंदीदा मजमून थे।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म
और वहाँ से साइंस को पढ़ने के बाद जो साइंस के अंदर जो फ़लसफ़ा छुपा हुआ है, एक तो हम साइंस और टेक्नोलॉजी को सामने देखते हैं अपने कि जो उसका एप्लीकेशन होता है, लेकिन उसके अंदर एक अपने आप में एक फ़लसफ़ा मौजूद है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो मैं उधर को चला गया। तो वो बीएससी करने के बाद जो था मैंने एमएससी नहीं किया, जबकि एमएससी फ़िज़िक्स में मेरा दाखिला हो गया था।
अच्छा। हम्म।
और वो मैंने, अच्छा वो बहुत बड़ा स्टेप ये था कि वो एमएससी फ़िज़िक्स में उस वक्त दाखिला हो जाना या एमएससी केमिस्ट्री में दाखिला हो जाना, वो ये था कि आपको मतलब रोज़गार की तरफ से बिल्कुल फ़रागत हासिल होनी थी, क्योंकि मेरे और जितने साथी थे वो कोई कहीं साइंटिस्ट हो गया किसी इंस्टीट्यूट में, कोई मतलब कहीं साइंटिस्ट हो गया।
बिल्कुल। हुँ।
मगर मैंने क्या किया कि वो रिस्क लेके और मैंने एम ए फ़लसफ़े में दाखिला ले लिया।
हुँ, हुँ। अच्छा।
और मेरे वालिद साहब जो मैं मतलब वो उनको ही क्रेडिट देता हूँ हर चीज़ का कि उन्होंने उसको लब्बैक कहा।
जी। अच्छा।
उन्होंने कहीं मुझसे नहीं कहा कि ये क्या कर रहे हो, तुम्हारा कैरियर जो है, दुनियावी कैरियर जो है वो इससे बर्बाद हो जाएगा।
हुँ।
तो मैंने एम एफ जो था वो बाकायदा फ़लसफ़े में किया और फिर वहीं पे फ़लसफ़े की तालीम हासिल करके वो वहीं पर मैं मतलब बरेली कॉलेज जो है रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के अंडर में आता है, उसमें मैं एडहॉक
फ़लसफ़े। जी, जी। जी, जी। अच्छा। ये ये जब आप हमें बता रहे हैं कि जैसे 8 साल की उम्र में आपने पहली कहानी लिखी बच्चों के लिए और उसके बाद फिर एमए फ़लसफ़े तक की बात आ गई। इस दौरान शायद या इसके बाद वो वाक़या हुआ होगा जब किसी अदबी रिसाले में या कहीं कोई ऐसी चीज़ आपकी मतलब जिसको कहते हैं नोटिस ले लेना कि अब अब हम बाकायदा जो है नोटिस में लिए जा रहे हैं और हमारी चीज़ उस तरह से छप रही या एक लिखने वाले के तौर पर जो हो सकता है कि थोड़ा-सा सैटिस्फैक्शन तो नहीं कहेंगे उसको, लेकिन एक तरह की मतलब कह लें कि कॉन्फिडेंस कि अब हमारी चीज़ यहाँ छपी, वो उस तरह की कोई बात याद कर पाएँ अगर हमारे लिए।
हाँ तो वो बीच में मैं लिखता रहा आ, लेकिन ये कि वो बस इस तरह के जो पॉपुलर मतलब किस्म के मकबूल आम मतलब वो किस्म के जो रसाइल थे तो कुछ कहानियाँ बीसवीं सदी में मत छपी मेरा शायद एक एक कहानी मुझे याद है टूटा हुआ आदमी के नाम से था वो वो मुझे याद है।
हुँ, हुँ। हुँ। छपी, हाँ। हुँ, हुँ।
शीशा दिल के नाम से एक कहानी थी एक आध कहानी शमा में भी छपी एक रूबी निकला करता था रिसाला उसके अंदर ख्वाबों का पुजारी के नाम से एक कहानी लिखी जब मैं बीएससी कर रहा था।
हुँ, हुँ। जी, जी। हुँ। हुँ, हुँ।
ये सब चला लेकिन फ़लसफ़े से एमए करने के बीच में फिर उसके बाद मैंने गैर मुल्की अदब का बड़ा मुताला किया ख़ास तौर से रूसी अदब का।
हुँ। अच्छा। हुँ।
तो रूसी अदब और फ़्रांसीसी अदब तो ये फिर जो उर्दू का जो संजीदा अदब था वो हमारा मतलब घर में ही मौजूद था, हमें कहीं जाना नहीं था।
हुँ, हुँ। हुँ, हाँ।
पूरा मंटो, पूरा बेदी, पूरा इस्मत चुग़ताई और कृष्ण चंद्र सब मौजूद थे।
जी। हुँ, हुँ।
आपके ग़ुलाम अब्बास हो गए और ये कि आपके क़ुर्रतुल हैदर हो गए।
हुँ।
आग का दरिया तो मैंने तभी पढ़ लिया था, मतलब अठारह साल की उम्र में पूरा आग का दरिया पढ़ा हुआ था मेरा। अब्दुल्ला हुसैन का उदास नस्लें भी मेरा पढ़ा हुआ था।
क्या बात है! स हाँ।
ये सब ये ये सारी चीज़ें।
हुँ।
तो उसके बाद धीरे धीरे वो मेरा जो हल्की फुल्की चीज़ें थीं उस तरफ से वो जहन हट के और जो संजीदा अदब होता है, क्योंकि मैं ये आज भी मानता हूँ कि संजीदा अदब में कुछ भी लिखने से पहले आपको सब कुछ पढ़ना चाहिए, क्योंकि जो उर्दू में जो मकबूल आम अदब की जो पूरी रिवायत रही है,
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। आपने मतलब मैं ज़रा-सा रोक भी रहा हूँ आपको कि इब्न सफ़ी से भी आपकी ख़ासी दिलचस्पी रही है, बल्कि कुछ काम भी है आपका उस पे।
बहुत बहुत बहुत। जी जी जी।
तो मतलब ये सब उसी का हिस्सा है या वहीं से लिया जी।
उसी का हिस्सा है। इब्न सफ़ी से तो वही आठ नौ साल की उम्र से सब सारे नावल जो थे वो सुन सुन के पढ़ लिए थे।
हुँ, हुँ।
मतलब ये कि सुन सुन के जज्ब हो गए थे और बाद में फिर ख़ुद भी पढ़ना शुरू किया।
हुँ, हुँ।
और इब्न सफ़ी को तो मैं मतलब बहुत बड़े अदीबों में शुमार करता हूँ मतलब मुझे इस कोई नहीं, मुझे, मैंने तो इससे पहले भी कई Interview मतलब इब्न सफ़ी के हवाले से दिए।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। नहीं, बहुत लोग छुपा लेते हैं कि मैं जी, जी।
एक पेपर मैंने पूरा उनके ऊपर पच्चीस पेज का पेपर पढ़ा और जहाँ मैंने बताया कि भाई वो जासूसी अदीब नहीं है, उस तरह के जासूसी अदीब नहीं है जिस तरह के दूसरे जासूसी अदीब होते हैं, क्योंकि उनके यहाँ जो उर्दू का मुहावरा है, जो उनके यहाँ उर्दू का चटकारा है, जो सेंस ऑफ़ ह्यूमर है उनके यहाँ, तो वो कहीं और है ही नहीं।
हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल।
वो आप मतलब ये कि अदब आलिया में भी आपको मुश्किल, और फिर जैसा वो मुकालमा लिखते हैं, वो मैंने एक जगह इससे पहले एक Interview में मैंने रेख्ता ही का Interview था जहाँ मैंने कहा कि वो ऐसा मुकालमा उनके ज़माने में मंटो के अलावा कोई लिख नहीं रहा था, मुकालमे के तो बिल्कुल बादशाह था वो आदमी।
हुँ। हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ, हुँ।
तो वो ये सारी चीज़ें, मेरा मतलब ये कि आप आप देखिए किसी चीज़ तक पहुँचने के लिए दो चीज़ें होती हैं, एक तो रद्द और दूसरा कबूल।
हुँ, हुँ। हुँ।
रद्द कबूल, क्या रिजेक्ट करते हुए आते हैं आप, लेकिन आना है आपको, यानी जिस चीज़ को आप रिजेक्ट कर रहे हैं उसको बगैर पढ़े रिजेक्ट मत करिए।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। नहीं कर सकते, जी।
तो मकबूल आम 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 मतलब अदब को पढ़ा, क्या ट्रैश है, धीरे धीरे ये समझ आती गई मैच्योर्ड होने के बाद, और ये पता चला कि भाई जो अदब आलिया होता है या जो अच्छा अदब या जो सही माने में अदब होता है वो आपको बसीरत देता है।
हुँ। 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 हुँ, हुँ। अच्छा सर इसमें हमारी एक बात रह गई कि मतलब वो कौन-सा मतलब जो मैं पूछ रहा था कि वाक़या रहा होगा जब आप पहली चीज़ आपकी छपी होगी, जो मतलब एक कॉन्फिडेंस के सेंस में कि हाँ, अब हमारी एक
वो वो नया दौर लखनऊ से एक रिसाला निकलता था, उसमें कहानी एक मेरी शाये हुई थी।
अच्छा ये तमाम सॉरी मतलब कि ये तमाम कहानियाँ जो थीं, ये वो एक जो रिवायती उर्दू का अंदाज़ रहा बयानिया, उस तरह के अंदाज़ में या किस्सा-गोई के अंदाज़ में या शुरू से ही आपका एक था म आपके यहाँ बगावत?
शुरू से फिर बदल गया और ताबूत से बाहर वो पहली कहानी है जहाँ मैंने ये कहिए कि अपना रास्ता मुझे मिल गया, मैं जिस रास्ते पे चलना मतलब चाहता हूँ वो रास्ता मुझे मिल गया।
जी। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो ताबूत से बाहर वो कहानी है जो एट्टी एट्टी एट में शाये हुई,
जी। जी।
लखनऊ से निकलता था रिसाला।
हुँ।
उसके बाद फिर वही कहानी पाकिस्तान में वज़ीर आगा साहब ने अपने रिसाले में शाये की और आप में।
हुँ, हुँ। अच्छा, और आपने?
तो वज़ीर आगा साहब का मेरी ज़िंदगी पे बड़ा गहरा असर ये है कि उनको मतलब मैं पहले पाकिस्तान में शाये हुआ और हिंदुस्तान में बाद में ज़्यादा मतलब ये बाद में तो शबखून और सौगात में मेरी चीज़ें छपी, लेकिन पाकिस्तान में तो हर चीज़ छपती थी।
अच्छा। अच्छा। हुँ, हुँ। हुँ।
तो फिर उसके बाद उकताया हुआ आदमी, फिर शायर, फिर उसके बाद ये सिलसिला चला।
हुँ। हुँ।
बुरे मौसम ने, और बहुत पहले हिज़ियान नाम की एक कहानी मैंने लिखी जो कि बाबरी मस्जिद की शहादत की थी, वो भी पहले पाकिस्तान में छपी।
हुँ, हुँ। जी।
ये नाइन्टी मतलब नाइन्टी थ्री नाइन्टी टू की बात है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो वज़ीर आगा साहब के रिसाला जो औराक़ है उनकी आप पाँच साल की फ़ाइलें अगर आप देखें एट्टी नाइन से लेके और ये नाइन्टी सिक्स तक की तो कोई ऐसा मतलब उनका शुमारा नहीं जिसमें मेरी कहानी ना हो या मेरी नज़में ना हो।
हुँ। हम्म। हम्म।
उस ज़माने में नसरी नज़में भी लिखता था।
जी।
तो नसरी नज़में भी मेरी काफ़ी पच्चीस या तीस शाये हुई थी, जो औराक में ही मतलब शाये हुई थी।
हम्म हम्म। हम्म
उसके बाद फिर फ़ारूक़ी साहब को मैंने एक कहानी यहाँ भेजी शबख़ून और फिर वहाँ से वो मतलब फ़ारूक़ी साहब एक एक तरह से मतलब वो उन्होंने मुझे बहुत मतलब बहुत ज़्यादा प्रमोट किया और वो मेरे मेंटर बन गए।
शबख़ून हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
फिर तो ये हुआ कि मेरी कहानी को अव्वल दर्जे पे छापते थे वहाँ।
हम्म।
बड़े से बड़े राइटर की अगर आती थी, वो ये देखते थे कि उन जैसा कोई मुदीर नहीं होगा कि वो ये देखते थे कि कि कोई हयारकी नहीं है, तख्लीक़ की हयारकी है।
वो उस फिक्शन के बहुत सख्त नाक़िद भी रहे हाँ। हम्म।
अगर ये तख्लीक़ मतलब फ़लाँ साहब की तख्लीक़ से जो है वो ज़्यादा अहम है तो फ़लाँ साहब कितने भी सीनियर हों, कितने बड़े राइटर हो गए हों, वो छापेंगे।
हम्म। हम्म हम्म।
तो इस तरह से जो है ये फिर कहानियाँ वहाँ पे शाये होती रही मेरी।
हम्म।
बुरे मौसम नाम की एक कहानी थी, वो शाये हुई 96 में।
जी। हम्म हम्म।
इत्तेफाक से उसको कथा अवार्ड मिल गया।
हाँ।
उस ज़माने में कथा अवार्ड एक चलता था और बहुत ही प्रेस्टीजियस वो अवार्ड था।
हम्म हम्म।
उसका एक फ़ायदा ये होता था कि जिन जिन कहानियों को मिलता था वो अवार्ड, हर ज़बान से एक कहानी को मिलता था इंडियन लैंग्वेजेस की, तो उनका वो अंग्रेज़ी तर्जुमा भी कराते थे, तो उसका अंग्रेज़ी तर्जुमा भी हुआ और अंग, वो अंग्रेज़ी तर्जुमा होने की वजह से वो फिर कहानी बहुत जगह फैली।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हाँ पहुँचे।
उसका तर्जुमा जो किया था वो शमा फ़तेह अली ने किया था और शमा फ़तेह अली इसमें ये नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में इंग्लिश की प्रोफेसर थी और डॉक्टर सालिम डॉक्टर सालिम सलीम जो बहुत ही मशहूर पक्षी वैज्ञानिक कह लीजिए आप, है ना, माहिर मतलब तैर थे, तो उनकी वो भतीजी थी।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म जी। हम्म।
तो वो फिल्म भी बनाती थी वहाँ पे छोटी मोटी, तो वो उसका ट्रांसलेशन करने के बाद फिर वो इस पर फिल्म बनाना चाहती थी एनएसडी में, एक छोटी सी शॉर्ट फिल्म।
हम्म। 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 हम्म।
खैर उनका फिर वो इंतकाल हो गया, लेकिन उस वो कहानी वो मोड़ है शायद मेरा, जहाँ से मुझे आ, मतलब काफ़ी लोग जानने लगे।
जी। हम्म।
और फ़ारूक़ी साहब ने लिखा मेरे ऊपर, वारिस अलवी साहब ने 25-30 पेज का मजमून लिखा, वज़ीर आगा साहब ने तो लिखा ही था और शमीम हनफी साहब ने लिखा।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
ये सिलसिला चलता रहा मेरा चौरानवे पचानवे तक।
हम्म।
अभी तक कोई उर्दू बस मादरी ज़बान की तरह या मेरी ख्वाबों की या मेरे जो तख्लीक़ी अमल है उसकी ज़बान है, लेकिन ये कोई एकेडमिक ज़बान के तौर पे मेरी या वो एकेडमिक्स में नहीं आया हूँ मैं उसमें, क्योंकि मैं तो फ़लसफ़ा पढ़ा रहा हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन फिर उसके बाद में बाज़ वजूहात ऐसी थी कि वही रोज़गार के सिलसिले में कि फ़ारूक़ी साहब ने मुझे मशवरा ये दिया कि भाई ये आर्जी नौकरी है, आर्जी ही रहेगी, कितना भी करो बीस साल तक पच्चीस साल तक ऐसी रहोगे, ऐसे रिटायर हो जाओगे, तो तुम इतना तुम्हारा काम उर्दू में है, इतनी इतनी चीज़ें छपी हुई हैं बड़े बड़े रिसालों के अंदर, मज़ामीन भी आए थे, तो आप एक उर्दू से एम ए कर डालिए।
हम्म। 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 जी। जी।
फिर देखिए आप।
फ़लसफ़े के बाद फिर उर्दू की तरफ।
तो फिर एक उर्दू से एमए किया, उसके बाद फिर वो जो उसकी प्रोसेस होती है, नेट वगैरह हुआ, और फिर जामिया के अंदर इत्तेफाक से मतलब वो मेरे सितारे अच्छे थे कि फ़ौरन ही जो था वो मतलब एमए करके और नेट करने के बाद ही वहाँ पे एक आसामी आई लेक्चरर की, और तब वहाँ शमीम हनफी साहब हेड थे।
जी। जी, जी। हुँ, हुँ। हुँ। जी।
तो शमीम हनफी साहब पहले से जानते थे, ऐसे राइटर लिख चुके थे मेरे ऊपर।
हुँ, हुँ।
तो उस तरह से वो वहाँ पे खैर वो उससे कोई मतलब नहीं कि वो मुझे जानते थे, लेकिन मतलब ये है कहने का कि वो इत्तेफाक से वो अब वो Interview हुआ तो अच्छा हो गया, लोगों को मेरी बातें पसंद आईं।
हुँ, हुँ।
तो इस तरह से मैं ये 2001 में मैं जामिया में उर्दू का, वो फिर मेरा दूसरा सफ़र है।
हुँ, हुँ। दस हाँ, जी।
लेकिन फ़लसफ़ा मेरे साथ साथ चलता है, मतलब जो हाँ।
जी। मैं उसी तरफ आ रहा था कि जैसे आपकी दिलचस्पी जब हम एक तरह से मतलब देखना या अपने तौर पर समझना चाहते हैं, तो उसमें फ़लसफ़ा भी है, साइंस भी है और फिर आपको मतलब अगर आपके लिखे में, आपकी तहरीर में जाके हम उसको तलाश करें, तो आप मिलान कुंदेरा पर ही की किताब लिख रहे हैं या मार्कीज़ पर भी लिख रहे हैं और उसके बाद जैसा कि शुरू में हमारी बात हुई कि इब्न सफ़ी वगैरह को भी उसी तरह से आपने पज़ीराई की है। मैं ख़ास तौर से फ़लसफ़े के मतलब उस पहलू पर आना चाह रहा हूँ कि जब आप सार्तर की बात करते हैं या इन लोगों की बात करते हैं, तो बहुत फ़र्क करते हैं कि सार्तर वगैरह के यहाँ जैसे बहुत एब्स एब्स्ट्रैक्ट टाइप से है फ़लसफ़े की सूरत। लेकिन इन लोगों के यहाँ जो है वो एक कह लीजिए कि बड़कने की सूरत में तास्सुराती नौइयत की चीज़ें होती हैं। ये मैंने महसूस किया और शायद यही चीज़ किसी न किसी तौर पे आपकी तख़लीक़ में, ये फ़िक्शन में भी मौजूद है। आप इसको किस तरह से देखते हैं?
जी, वो असल में फ़लसफ़े में और अदब में, या ये कहना चाहिए कि फ़लसफ़े में और आर्ट में एक बात का फ़र्क है बस खाली, वो बाकी तो सब कुछ एक है।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
और वो ये है कि फ़लसफ़ा मुजर्रद तसव्वुरात की शक्ल में, जो तसव्वुरात होते हैं, जो ख़यालात शक्ल होते हैं, उसको मुजर्रद तसव्वुरात की शक्ल में खुश्की के साथ सामने पेश करता है।
जी। हुँ, हुँ। जी, जी। हुँ।
मतलब वो एक आइडियाज़ आपके सामने रखेगा।
हुँ, हुँ।
लेकिन यही आइडियाज़ जब आपकी ज़िंदगी में शामिल होते हैं तो इम्प्रेशंस की शक्ल ले लेते हैं, तो तासुरात की शक्ल में ले लेते हैं।
जी।
तो जब इनका इजहार में इंसानी ज़ात शामिल हो जाती है, महज़ वो एक थ्योरी मतलब नहीं होती है जो कि लफ्ज़ों से लफ्ज़ों के बीच में मतलब लफ्ज़ों से शुरू होके और लफ्ज़ों पे ख़त्म हो जाए, बल्कि जब उसका ताल्लुक़ इंसानी वजूद से और इंसानी ज़िंदगी से पैदा हो जाता है, कहना चाहिए अब उसमें एक ह्यूमन एंगल पैदा ह्यूमन एंगल भी पैदा हो जाता है, तो वो चीज़ आर्ट की शक्ल में सामने आती है।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। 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 हुँ, हुँ।
दरेदा ने बहुत मशहूर एक उसका जुमला है कि वो ज़िंदगी भर मैं वो ये कहता है कि मैं ज़िंदगी भर एक ऐसी नदी में बहता रहा जिसके एक किनारे पे अदब था और दूसरे किनारे पे फ़लसफ़ा था।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो कभी फ़लसफ़े से अदब की तरफ जाता था, कभी अदब से फ़लसफ़े की तरफ आता था, क्योंकि एक ही नदी के दो मतलब किनारे हैं, अलग अलग होने के बावजूद एक ही नदी का पानी दोनों किनारों को छूता है।
हुँ, हुँ। हुँ।
तो ये चीज़ मुझे शुरू ही से उसमें मेरे शामिल थी।
जी। हुँ।
और ये जो आपने सार्त की बात की, तो ये असल में वजूदी फ़लसफ़ी है।
हुँ।
तो जो फ़लसफ़ा वजूदियत है पूरा का पूरा, उसके बिना तो अदब लिखा नहीं जा सकता।
हुँ।
मतलब कोई भी सच्चा फ़नपारा बिना वजूदी हुए तो लिखा नहीं जा मतलब जा सकता, क्योंकि आपको जब अपनी ज़ात का इजहार करना है और अपनी ज़ात के छुपे हुए गोशे आपको आ, मतलब वो छुपे हुए गोशों पे मैं बहुत ज़ोर दूँगा कि जो छुपे हुए गोशे हैं, वो जो hidden elements of your existence हैं, जब तक आप उन पर रोशनी नहीं डालते हैं तब तक लिखना ही बेकार है।
नहीं जा सकता। हुँ, हुँ। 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 हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
वरना तो जो कुछ बाहर हो रहा है, अगर आपको एज it लिख देते हैं तो वो रिपोर्टिंग है, तो वो उसमें तो वही अगर आप सिर्फ किरदार बना दें और सिर्फ कहानी बना दें तो बात बनती नहीं है।
बिल्कुल। हुँ।
जब तक कि कोई उसकी मतलब जो आप किरदार तख्लीक कर रहे हैं उसका कोई वजूदी पहलू वहाँ आश्कार नहीं होगा, जब तक जो है वो लिखा नहीं जा सकता।
हुँ, हुँ। हुँ।
सार्त एब्स्ट्रैक्ट हैं, लेकिन देखिए जो दूसरे वजूदी फ़लसफ़ी हैं, जैसे सार्त के ही हम जो थे वो एल वो एल्बियर काम्यू हैं।
हुँ। हुँ।
एल्बियर काम्यू एब्स्ट्रैक्ट नहीं है, लेकिन उसमें भी वजूद, वो जो एब्स्ट्रैक्शन है वो लिखने की टेक्निक है, वो बयानिया है।
हुँ। बिल्कुल। हुँ।
बयानिया को आप कैसे बना रहे हैं, ये यही रास्ता है आपका कि आप कैसे बनाओगे।
हुँ। हुँ, हुँ।
क्योंकि अब जैसे काफका है, काफका के यहाँ जो कुछ भी है वो तमसील की सतह पे है।
हुँ। हुँ।
एक आदमी जो है वो एक दिन मतलब वो वो जो सो के उठता है सुबह तो देखता है कि वो एक बहुत बड़े कीड़े के अंदर बदल चुका है।
जी।
तो बेसिकली ये तमसील है, ये कोई भयानक वाक़या नहीं है।
हुँ। नहीं।
पहली बार में ऐसा लगेगा कि ये कोई भयानक वाक़या है या ये कोई देव परी और जिनों की कहानी है, ऐसा है नहीं।
हुँ, हुँ।
वो पूरी की पूरी तमसील है इस बात की वो आदमी बैंक के अंदर काम करता है और बैंक ने उसको बिल्कुल एक कीड़े में बदल रखा है।
हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ।
वो जो इंसान होना है वो उसके अंदर कहीं है ही नहीं।
हुँ, हुँ।
तो ये सारी चीज़ों ने बहुत मतलब मुझे बहुत सिखाया है। एल्बर्ट कामू ने मुझे बहुत सिखाया है और काफका ने मुझे बहुत सिखाया है, दोस्तोयेव्स्की ने, टॉलस्टॉय ने और फिलाबीर ने, विक्टर ह्यूगो ने मुझे बहुत सिखाया है।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
सिखाने का मतलब ये है कि इनका कोई इन्फ्लुएंस नहीं है मेरे ऊपर, लेकिन ये कि इन्होंने मुझे ये तो बताया ना कि मतलब कैसे लिखा जा सकता है।
हुँ, हुँ। बिल्कुल।
मैं क्या गैब वो गैब्रियल गार्सिया मार्कीज ने तीन नावल लिख छोड़े थे।
हुँ।
तीन नावल लिखने के बाद उसने अपने Interview में कहा है कि एक दिन उसके हाथ में जो था वो काफका का यही अफसाना आ गया, मेटामॉर्फोसिस, और उसने कहा कि उसको पढ़ के मेरे पर लर्ज़ा तारी हो।
हुँ। हुँ।
उसका यही जुमला है कि उसको पढ़ के मेरे पर लर्ज़ा तारी हो गया।
लर्ज़ा तारी, हाँ।
उसने कहा ऐसे भी लिखा जा सकता है, जबकि वो चार्ल्स डिकिंस और थॉमस हार्डी और जॉइस और वर्जीनिया वुल्फ सब पढ़ चुका था, लेकिन इसको पढ़ के उसको लगा लर्ज़ा तारी हुआ।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो उसने कहा कि अच्छा तो ये भी लिखने का तरीक़ा हो सकता है।
जी। हुँ।
मैं बार बार इसीलिए ये कहता हूँ कि सोशल रियलिज़्म या समाजी हकीकत निगारी बहुत अच्छी बात है, लेकिन वो तो आपको अपने आप ही करना होगा, वो तो लाशऊरी तौर से आ ही जाएगी आपके मतलब तख्लीक में।
जी। ये हकीकत नहीं। हुँ। जो आपके यहाँ एक स्टाइल या उस्लूब की तरफ तौर पे है।
लेकिन हाँ, लेकिन ये कि क्या उसका कोई मुतबादिल उस्लूब हमने अब तक तैयार किया है?
हाँ।
क्या क्या हम उसी तरह से ही समाजी हकीकत निगारी करते रहेंगे जैसे कि मैक्सिम गोर्की ने की, या जैसे कि हमारे उर्दू या हिंदी में आप कह सकते हैं कि प्रेमचंद ने की, क्या वैसे ही होती रहेगी या समाजी हकीकत निगारी का कोई दूसरा मुतबादिल पहलू भी होगा हमारे यहाँ?
हुँ। हुँ। प्रेमचंद ने की, हाँ। हुँ। आएगा।
और देखिए वो जो मुतबादिल पहलू जो था वो भी प्रेमचंद को अपनी आखिरी कहानी में मिला और कफन के अंदर उन्होंने बिल्कुल तहस नहस कर दिया, एक एंटी स्टोरी लिख डाली।
हुँ। हुँ। हाँ। हुँ। हुँ, बिल्कुल।
हम्म, जहाँ ये बिल्कुल फ़र्क ही ख़त्म हो गया कि कोई हीरो या कोई अच्छा किरदार या कोई बुरा किरदार हो सकता है।
हुँ, हुँ।
तो वो जो लिखने का जो ख़ास तरीक़ा होता है उसके ज़रिए आप कितनी क्रूअल्टी, कितने वायलेंस, कितना एग्जिस्टेंशियल, मतलब आपके वजूद में क्या क्या छुपा हुआ है, अगर वो बाहर नहीं आ रहा है निकल के तो फिर तो फिर लिखना बेकार है, फिर तो आप एक फैशन की तरह लिखते रहिए।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा, तो ख़ैर आप फ़ैशन के तौर पे तो बहरहाल नहीं लिखते हैं और मैं इस नॉवेल की तरफ आना चाह रहा हूँ, नेमत–ख़ाना की तरफ।
जी।
लेकिन बस आपको आप ही की बात याद दिला रहा हूँ कि जैसे आपने इसको लिखते हुए लिखा कि ये मेरे लिए मौत की किताब ही है, या फिर मैं आखिरी दावत ना लिखता तो शायद हाँ, मतलब एक तरह से कहीं न कहीं आप उसको बुनियाद समझ रहे हैं या एक आइडिया के तौर पे भी वो आपके यहाँ मौजूद रहा।
जी। देखिए दो बातें हैं ना।
हाँ।
पहली बात यह है कि पहले तो मैं मौत की तरफ आऊँ कि वजूदियत की जब बात करते हैं और मैं अपने आप को वजूदियत के फ़लसफ़े से या वजूदियत के मतलब रुझान से हमेशा इसे मुंसलिक पाता हूँ।
जी। हुँ, हुँ। हुँ।
तो उसमें मौत बहुत बड़ा एलिमेंट है, मौत का उनसर जो है उसमें वो बहुत बड़ा उनसर है कि यही वो उनसर है जो कि आपके वजूद को तश्कील करता है या आपके गैर मुतबर वजूद को मुतबर वजूद बनने के रास्ते में जो है वो यही है कि नक्श फरियादी है किसकी शोख़ी तहरीर का, कागज़ी है पैरहन हर पैकरे तस्वीर का, मसला तो मौत का ही है और क्या है कि मिट जाना है तुमको।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। किसकी शौक जी। करे थे। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
तो ये जो मॉर्टेलिटी है कि अमर नहीं हो पाएंगे आप, ठीक है ना, आप यहाँ पर ये मतलब आए हैं आप मगर बहुत ही मतलब मुस्तकिल कोई पायदारी नहीं है आपकी मतलब ज़िंदगी की, आप कीड़े मकोड़े से ही बदतर हो सकते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
बस जैसा कि पहली जंग अज़ीम में और दूसरी जंग अज़ीम में पहली बार लोगों ने वर्ल्ड लेवल के ऊपर, आलमी सतह के ऊपर इंसान की बेवक़ती देखी और पूरा सिंबोलिज्म, अलामत निगारी, तमसील निगारी, सुररियलिज्म, दादाइज्म वहीं से पैदा हुआ।
हुँ। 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 हुँ।
तो मौत जो है वो बुनियादी तौर पे अगर मौत ना हो, और मौत और आर्ट का काम है मौत के ऊपर फतह पाना, मतलब वो मौत के ऊपर आप कैसे फतह पा सकते हैं, तो वो कुछ लिख के, वो कुछ बना के, कुछ आर्ट, आर्ट का सिर्फ आर्टिस्ट ही इमॉर्टल हो सकता है और कोई नहीं हो सकता।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
कि भाई मौत का मतलब ये है मेरा ख्याल में कि जिसको आप भूलें ना, वरना ये कि जिस्मानी तौर पे अगर कोई आदमी गैर हाजिर है आपसे तो पच्चीस पच्चीस तीस तीस साल चालीस साल तक कोई नहीं मिलता है, वो उसको हम नहीं कहते कि वो मतलब वो उसकी मौत वाक़ हो चुकी है।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
मौत का मतलब है कि जब आप उसको अपने दिल से भी निकाल दें, जैसे ही आप उसको भूल जाते हैं पूरा आर्ट जो है वो इस कोशिश में मौत के ऊपर फ़तह पाने की एक कोशिश है कि उसे भुलाया ना जाए।
हुँ। हम्म।
और आप देखिए शेक्सपियर को नहीं भुला पा रहे हैं, आप शेक्सपियर ज़िंदा है, गालिब ज़िंदा है अपनी तहरीरों में। तो ये जो मौत का पूरा का पूरा एक एलिमेंट था, और मौत कहाँ ज़िंदगी बन जाती है, ज़िंदगी कहाँ मौत बन जाती है, वो कौन सी ज़िंदगी है जिसको हम मौत कह सकते हैं, वो कौन सी मौत है जिसको कि हम ज़िंदगी कह सकते हैं, या हयात बादुल मौत का तसव्वुर, तमाम चीज़ें हैं।
हम्म। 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 हम्म।
वो मौत की किताब में जिस तरह आई थी, तो वो उसका असल में उस नावल को बड़ी गालियाँ पड़ी डॉक्टर और उसके ऊपर तो बिहार का एक पर्चा था, बिहार का एक पर्चा था जिसने उसको पूरा शुमारा ही उसके ख़िलाफ़ निकाल दिया।
जी। हाँ। वो शायद वो एक नया उस्लूब भी था उस जी जी।
आमद, मैं नाम भी लेने में कोई वो बात नहीं है, और हमारे दोस्त हैं वो, और लेकिन वो उसमें मुखालिफ हो गए और उसमें कुछ लोगों ने बुग़्ज़ माविया में भी हमारे ख़िलाफ़ मज़मून लिखे।
हाँ हम्म। हाँ खुर्शीद अकबर। हम्म।
जैसे कुछ लोग जो थे वो फ़ारूक़ी साहब के मुखालिफ थे, मेरे नहीं थे, क्योंकि फ़ारूक़ी साहब ने मौत के मौत की किताब पे पच्चीस पेज का मज़मून लिख छोड़ा था, लिहाजा वो कुछ उनकी मुखालफत में, और बहुत से नाम मैं नाम लेना नहीं चाहता।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो उसके बाद मुझे लगा यार मैं तो कहानियों ही से अपनी इस चीज़ को लिए हुए चल रहा हूँ, ये तो इनको एकदम से चूँकि मैंने उन्वान रख दिया मौत की किताब, तो ये इनको हांट कर रहा है।
हम्म जी।
लेकिन मैंने तो जितनी कहानियाँ, एक मेरी कहानी है ताश के पत्तों का अजायब घर जो मैंने 2008 में लिखी, उसमें तो ज़िंदगी और मौत का पूरा मुकालमा ही है, 22 पेज की कहानी है।
हम्म हम्म।
तो, तो शुरू ही से लिख रहा हूँ, उकताया हुआ आदमी हो, बुरे मौसम हो, हिज़ियान हो, पेट की तरफ मुड़े घुटने हो, तो मैं तो शुरू ही से मौत के बारे में लिख रहा हूँ।
घुटने हाँ। हम्म।
इसलिए वो मैंने फिर चूँकि इतनी मुखालफत भी हुई थी, तो वो मैंने कहा कि अब तो मेरी हर तहरीर मौत की किताब की एक सीरीज़ है, क्योंकि मैं उसके बिना कुछ लिख नहीं सकता।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
रिल्के ने कहा था कि आप ज़िंदगी भर एक ही कहानी लिखते हैं, एक कोई इमेज होती है आपके जहन में, वो अपना रूप बदल बदल के तरह तरह से, नारंगी कुदरत जैसे होती है ना कि ताकत एक ही है मगर कितनी नारंगी है उसमें, उस तरह से एक ही कोई, हिंदी में जिसको कहते हैं बिंब, वो बिंब एक ही होता है, कोई एक कोई इमेज होती है जो तरह तरह से अपना रूप बदल बदल के सामने आती है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म। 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 हम्म।
आखिरी दावत की बात मैं ये करूँगा कि आखिरी दावत मैंने 2001 में शाये हुई ये कहानी, और आखिरी दावत तो एक ऐसी सिचुएशनल कहानी है वो पूरी कि अच्छा इसका नाम मैंने मतलब शुरू में एक एक दावत की कहानी रखा था।
दो हज़ार अच्छा हाँ। हम्म अच्छा।
तो जब मैंने फ़ारूक़ी साहब को ये कहानी भेजी थी तो इसका नाम था एक दावत की कहानी।
हम्म।
और वो कहानी ये थी कि कुछ लोग, दो लोग हैं जो उनकी के खाने पे ऊपर दावत है और वो खाना खा रहे हैं बैठे हुए, और उसी घर में कोई एक उनकी दूर की रिश्तेदार जो आई हुई हैं वो बहुत बीमार हो गई थी और बहुत पहले से बीमार थी, उनको डॉक्टर ने जवाब दे दिया है कि भाई वो कभी भी इंतकाल हो सकता है।
जी। हम्म।
तो चूँकि इंतकाल अगर हो गया तो वो जो दावत का एहतमाम था वो तो फिर होता नहीं।
हम्म। हम्म।
एक पूरा रिचुअल है कि वो तो खाना फेंक भी दिया जाता है, फिर जिस जिस घर में मैयत हो या डेड बॉडी हो, उस घर में खाने का कोई सवाल ही नहीं होता।
हम्म।
लिहाजा वो ये होता है कि जल्दी जल्दी खा लो। तो साहब खाना कहते हैं कि जल्दी जल्दी खा लो। क्यों जल्दी जल्दी खा लो? इससे पहले कि वो मरें, तुम जल्दी जल्दी खाना खा लो।
हम्म।
अब ये जो जल्दी जल्दी खाने का की पूरी प्रोसेस है, तो मैंने उसके अंदर कहानी में लिखा था कि ये हमारे चलते हुए जबड़ों और खाना चबाते हुए जबड़ों और एक बूढ़ी औरत की दम तोड़ती हुई सांसों के दरमियान एक रेस है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अब इस दौड़ में जीतता कौन है?
हम्म।
और वो ही होता है कि वो जल्दी जल्दी खाना खाते हैं, बड़े शैवानी तरीके से खाना खाते हैं, बड़े वहशत अंगेज़ तरीके से खाना खाते हैं, मुंह सनता है, होंठ सनते हैं, और ये कि कपड़ों के ऊपर सालन के धब्बे गिरते हैं, उंगलियां पीले पीले सालन में डूब जाती हैं।
हम्म
खाना भी बड़ा वहशी किस्म का है, खाने में भी कुछ वायलेंस है उसमें, एक ख़ास तरह का खाना है,
जी। हम्म। खैर वायलेंस तो इसमें भी है। हाँ हाँ हाँ, जी।
वायलेंस तो है। तो वो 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 जो है ना, वो वहाँ पे फिर आखिर में ये होता है कि भाई वो औरत मरती नहीं है उस वक्त तक, ये खाते हैं तो ये ज़िंदगी का जश्न मनाते हैं कि चलो अच्छा हुआ हमने पेट भर के खाना खा लिया, अभी नहीं मरी हैं।
हम्म। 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 हम्म।
वो बाहर निकल के वो कहते हैं कि शायद कल तक, हाँ, उनका अगर जुम्मा मिल जाए तो अच्छा है।
जी जी।
तो इस इस तरह की बात करते हुए अपने अपने घर जाते हैं। फ़ारूक़ी साहब इस कहानी को पढ़ने के बाद जो थे, उन्होंने मुझे इतना लंबा ख़त लिखा और कहा कि ऐसी कहानी नहीं लिखी गई उर्दू में।
हम्म। हम्म।
उन्होंने उनका कहना है। और तब उन्होंने ये कहा कि इतनी क्रूअल कहानी, इतनी और इस तरह जैसे लिखी गई, तो उन्होंने कहा कि इसका नाम मैं तुमसे चाहूँगा कि आखिरी दावत रख दूँ मैं।
हम्म। जी।
और उसकी वजह ये कि लास्ट सपर जो पूरी कॉन्सेप्ट है एक, है ना, मतलब क्रिश्चियनिटी में कि ईसा को मतलब जिस दिन सूली पे चढ़ाया गया उससे एक रात पहले एक खाना हुआ था, तो वो लास्ट सपर था कि जिसमें कि ईसा ने ख़ुद जो उनके हवारी बैठे थे तो उनसे कहा था कि इसको ऐसे खाओ, ये जो शरबत है इसको ऐसे पियो जैसे मेरा खून पी रहे हो, और ये जो रोटी के निवाले हैं, ये जो ब्रेड है, इसको ऐसे खाओ जैसे मेरी हड्डियां और गोश्त चबा रहे हो।
हम्म। जी। हाँ। हम्म। हम्म।
वो पूरा एक सिंबल है, इसमें एक पूरा इस्तारा है।
जी।
तो वो उसके ऊपर हज़ारों पेंटिंग बनाई गई हैं लास्ट सपर के नाम से।
हम्म।
तो वो करके उन्होंने कहा कि इसके अंदर इसके इम्कानात और बढ़ जाएंगे तुम्हारी कहानी की मानवीयत में।
आखिरी। हम्म। जी।
तो वो कहानी चूँकि खानों से ही थी रिलेटेड, और खानों के तईं जो लालच और जो लस्ट और जो वायलेंस है खाने को लेके, वो उसी का एक, लेकिन वही जो एक छोटा सा नुक्ता था वो नेमत खाने में आके आप समझिए वहाँ पर वो एक छोटी तस्वीर है, एक मिनिएचर है, वो नेमत खाने में आके बहुत बड़ा एक म्यूरल बन जाता है।
हम्म। हम्म, वही फैल गया। जी जी। और मैं ज़रा सा मतलब ख़ास तौर से आपके तख्लीकी रवैये की तरफ आऊँ। हालांकि उससे पहले मैं ये भी पूछ लूँ आपसे जो आप ही का लिखा हुआ है और आपका कहा हुआ है कि आपको एक मुखौटा चाहिए सच बोलने के लिए या आप अपने लिखे हुए कहते हैं कि एक तरह का बड़बड़ाना है। ये आप अगर मैं उस इन बातों को सामने रख के आपके तख्लीकी अमल को समझना चाहूँ, जैसे मुझे लगता है कि आपके यहाँ मौसम के रंग भी हैं या ख़ास तरह से उससे मुकालमा है या बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जैसे हम किचन की ही बात कर लें और कि जिस पर हमारी निगाह उस तरह पर से नहीं पड़ती या उन चीज़ों से हम उस तरह मुकालमा नहीं करते कि इससे भी मानी दरियाफ़्त किए जा सकते हैं या इस तरह से इस पर लिखा जा सकता है। ये एक बड़ा पुरअसरार अमल होता है किसी तख्लीक़ के यहाँ, वो किस तरह से इन चीज़ों से मुकालमा करता है और फिर अपने यहाँ लेके आता है। हालाँकि शायद ये पता नहीं कि आपके लिए कितना मुश्किल या आसान होगा बताना, लेकिन मैं चाहता हूँ ज़रा सा शेयर करें अपने तख्लीकी अमल में, हमें बताएँ।
कुछ नहीं है, बात यह है कि ज़्यादातर तो जो मतलब लिखा है मतलब लिखी जाने वाली चीज़ लाशऊरी ज़्यादा है, शऊरी कम है।
जी। हम्म।
और ये तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन आपने खुद ही कह दिया कि वो पुरसरार है, तो वो पुरसरार मेरे लिए भी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और लिखने के बाद तो जब मैं खुद पढ़ता हूँ अपनी तहरीर को तो वो मुझे और भी ज़्यादा पुरसरार नज़र आने लगता है कि ये मैंने क्या सोचा था या मैंने क्या लिखा था।
जी जी।
तो लिखते वाला असल में जितना लिखता है तो एक तरह के आसेब की गिरफ्त में होता है और एक दाखिली जब्र होता है, एक इंटरनल प्रेशर होता है क्रिएटिव, और वो जब इतना बढ़ जाता है कि बॉइलिंग पॉइंट वो उसका आप मतलब सामने आता है तो वो चीज़ें फिर फट पड़ती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन मैं ये कहूँगा कि सारी दुनिया में कोई एक वाहिद मुतलक मुतलक सच नहीं है।
हम्म। हम्म।
There is no absolute truth at all.
हम्म।
दुनिया जो बनी है वो छोटे छोटे सचों से बनी है और इंटीग्रेशन में कुछ नहीं है।
जी। हम्म।
तो एक हमारी कंडीशनिंग ऐसी हो जाती है, हमारे जमालियाती एहसास की, हमारे एस्थेटिक्स की, सबसे बढ़ के हमारे शायद अखलाकियात की भी, एथिक्स की भी और एस्थेटिक्स की भी, दोनों की हमारी कुछ ऐसी कंडीशनिंग हो जाती है कि हम आंख मीच के उन चीज़ों को अच्छा या उसी तरह सोचने के आदी हो जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं यहाँ तक सोचता हूँ कि मेरी कुछ प्रोसेस ऐसी रही है कि हमेशा अगर दीवार पे कोई पेंटिंग लगी हुई है तो पेंटिंग तो मैं देखता हूँ, लेकिन मेरी कोशिश ये भी होती है कि वो दीवार पे से वो पेंटिंग थोड़ी देर के लिए हटा के और ये देखा जाए कि इस इस पेंटिंग ने दीवार पे लगते हुए इतने साल के बाद कौन सा धब्बा छोड़ा है।
हम्म। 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 जी।
तो वो जो दीवार पे जो कहीं सीलन का धब्बा जो कि उस पेंटिंग का कोई निशान, उसके फ्रेम का कोई निशान आया है कि नहीं आया है, वो भी तो उसी पेंटिंग का एक हिस्सा है, चूँकि उसी पेंटिंग की वजह से है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है कि इस दुनिया की हर चीज़ नादीदा तौर पे दूसरी शय से कहीं ना कहीं मुंसलिक है।
हम्म।
कभी ये जो रिश्ता है ये नादीदा जब ये सामने आ जाता है तो हम उसको साइंस कहते हैं, और कभी जब ये सिर्फ महसूस किया जाता है तो वो अदब और शायरी की दुनिया में होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं छोटे छोटे सचों में यकीन रखने की वजह से अक्सर ऐसा होता है कि मैं शायद मतलब उल्टी तरफ से ज़िंदगी को देखना शुरू कर देता हूँ, माकूसी तरीके से ज़िंदगी को देखना शुरू कर देता हूँ कि मैं उस तरह से नहीं देखता चीज़ों को और वो वो कोई इतनी मेरा ख्याल है कि कोई मेरी अपनी ओरिजिनल इतनी बड़ी बात नहीं है, बल्कि बहुत पहले ये कहा गया है कि जो हयात परस्त थे, उन्होंने बहुत पहले कहा है, याकूबसन वगैरह ने, जैकबसन वगैरह ने, कि जो कुछ फैमिलर है उसको आप मतलब अनफैमिलियर बना दें और जो अनफैमिलियर है उसको आप फैमिलियर बना दें, मतलब जो मानूस है उसको आप गैर मानूस बना दें और मानूस को गैर मानूस बना दें।
हम्म। जी। हम्म। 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 नामानूस हाँ नामा जी जी।
तो वो मानूस का मतलब ये कि कामन समझौता जब एक हो जाता है ना, जब किसी चीज़ पे हम एक इज्तिमाई समझौता कर लेते हैं तो उसको मानने लगते हैं।
जी। हम्म।
अगर आप मतलब एक मतलब अदीब का काम जो है वो उस इज्तिमाई समझौते को तोड़ना है, जिसको डिस्टर्ब करना है कहीं आपको, आपकी सोच को।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो गिल्ट भी देखिए इसी से पैदा, मैंने बार बार लिखा है कि मैं खुश करने के लिए नहीं लिख सकता हूँ, मैं लिख ही नहीं सकता किसी को खुश करने के लिए, मैं एंटरटेनमेंट के लिए नहीं लिख रहा हूँ, मैं वाह नहीं कि मैं कोई मशायरों का शायर नहीं हूँ कि आप वाह वाह कर दें, और मैं ये भी नहीं हूँ कि कंसर्ट में कहीं बैठा हुआ मैंने कोई म्यूज़िक छेड़ा हो और आपने उसके ऊपर तालियाँ बजा दी।
हम्म। हम्म। जी।
मैं इसलिए लिख रहा हूँ कि ज़मीर के सदर दरवाजे के ऊपर आपके कम अज़ कम दस्तक लगाऊँ, ज़मीर आपका जागे या ना जागे, मगर मैं थोड़ी देर के लिए आपको डिस्टर्ब करूँ, और वो आपका जो पूरा मॉरल मतलब सिस्टम है, जो आपका पूरा एस्थेटिक्स है, जो आपका पूरा एथिक्स है, या जो आपका सोचने का ढंग है, एक खिड़की कोई और भी खुले कि आप उससे भी चीज़ों को देख सकें।
हम्म। हम्म। दस्तक हम्म। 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 हम्म।
आपके पास कमरे में एक ही खिड़की है, फिक्शन निगार का काम शायद ये है कि एक एक छोटी सी खिड़की, एक छोटा सा रोशनदान वो आपके कमरे में और बनाए, उससे भी तो कभी बाहर की दुनिया देखिए।
हम्म। जी। अच्छा, आप कोई भी मौज़ू उठाते हैं या शायद मैं उस तरह से कह ना पाऊँ, जैसे इसमें फैमिली की बात है, जो हमारे यहाँ तसव्वुर है फैमिली का, जो जॉइंट फैमिली है या न्यूक्लियर न्यूक्लियर फैमिली है, इन तमाम तरह की बात करते हुए या किसी मतलब आपके दूसरे अफसानों की भी बात कर लें, तो मुझे एक चीज़ समझ में आती है कि आप एक न कि दूसरे तरह से देखने का रवैया है आपके यहाँ चीज़ों को और कबूल करने का, बल्कि मैं शायद उस रवैये को नाम देना चाहूँ अपने तौर पे तो बड़ा हयातियाती या वजूदियाती या उसको और मतलब मैं कहूँ कि एक तरह की ऑन्टोलॉजी हो शायद वो, इस तरह की चीज़ें ज़्यादा दिखती हैं आपके यहाँ।
जी। हम्म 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 हम्म।
ये एक जो वजूदी मसला है ये हमारे यहाँ दूसरे तरह से रहा है, लेकिन आपके यहाँ एक बिल्कुल अलग उसलूब या उनका अलग स्टाइल है।
बहुत उम्दा।
ये ज़रा सा अगर आप हमें समझाएं कि ये कहाँ से आता है और मतलब बहुत हावी तौर पे क्यों आता है?
हम्म। मुझे बड़ी खुशी हो रही है इस बात से कि आपने जो इस वक्त जो ये सवाल किया तो आपने बहुत उम्दा एक बात यहाँ ये कही कि हमारे यहाँ वजूदी मसला है, आया है और कितने लोग हैं लिखने वाले।
हाँ, हम्म, हम्म,
मेरा ख्याल है आपका कहने का मतलब ये है कि तजरीद वहाँ ज़्यादा हो गई।
हम्म, जी।
तो एक ज़माना था कि हर आदमी अपने आप को वजूदी अदीब और एक जो अलामती कहानियों का जो एक पूरा सिलसिला हुआ था, पूरा पैदा, जिसमें कि लोग कहते हैं कि बयानिया उस तरह का बयानिया नहीं था, तो दरअसल सच्ची बात यह है कि वो ठोस बयानिया नहीं था।
जी, जी। जी, जी। हम्म, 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 हम्म,
तो अब अलामत तो बड़ी सब्जेक्टिव चीज़ होती है और आप उसको मतलब लिख रहे हैं और वो अलामत को आप ही समझ पा रहे हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
ठीक है, वो कोई बुरी बात नहीं है, ऐसा भी दुनिया के अंदर बहुत बहुत कुछ लिखा गया है।
है। हम्म,
लेकिन क्या आप एक ठोस बयानिए में, क्या आप एक सच्चे बयानिए में वजूदी तजुर्बात को शेयर नहीं कर सकते। वो नहीं किया गया हमारे यहाँ।
हम्म।
उर्दू में कोई रिवायत नहीं है।
नहीं है।
आप किसी की कहानियाँ देख लीजिए, किरदार परछाइयाँ हैं, परछाइयाँ भी नहीं हैं बल्कि धुंधली सी बहुत परछाइयाँ हैं, ठोस किरदार नहीं आपको मिलेंगे।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
उसकी वजह ये कि ह्यूमन एंगल गायब है उसमें से।
हम्म।
डिस्कोर्स चल रहा है, एक इंटेलेक्चुअल डिस्कोर्स चल रहा है और वो इस तरह की बातें उसमें हो रही हैं जो बिल्कुल थ्योरेटिकल बातें हैं या आपकी ज़बान ही नहीं हो सकती रूह की।
हम्म। जी।
आप अपनी रूह की ज़बान लिखेंगे तो आपको ठोस होना पड़ेगा। तो जो हाफ हयातियाती सतह की बात आपने की या अंत,
जैसे हवा ही आपके यहाँ किरदार है बहुत उस तरह से।
अब हवा को पर्सनिफाई अगर आप कर रहे हैं तो तो ठीक है, और आप आपके यहाँ अगर वो हवा हवा ही रह जाती है तब तो आप मतलब हवा को पर्सनिफाई कीजिए, आपको मतलब शोर को पर्सनिफाई कीजिए और इस तरह की चीज़ें।
हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
और बहुत सी चीज़ें मेरे यहाँ असल में उलूम से भी आती हैं, तो उलूम से बहुत सी चीज़ें आती हैं, सिर्फ फ़लसफ़ा नहीं, साइंस साइंस बहुत आता है, साइंस बहुत आता है, ठोस चीज़ें बहुत आती हैं।
हाँ, वही असल उस तरफ मैं जैसे फ़लसफ़ा आपने या साइंस। जी जी। जी जी। हम्म।
तो वो क्या होता है कि उससे जो आप लिख रहे होते हैं तो उससे कोई ताल्लुक़ बना या वो सिर्फ इस्तारा बन गया।
जी।
अगर वो सिर्फ इस्तारा या वो सिर्फ अलामत बन गई तो बेकार है।
हम्म।
मतलब मुझे लगता है कि वो वो उसका कोई माने नहीं है जब तक कि वो कहीं किसी ह्यूमन एंगल से जुड़ता नहीं है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म
आप जैसे ही कोई बात करते हैं, आप कितनी तजरीदी बात कहिए, लेकिन अगर आप उसके लिए कोई मिसाल बाहर की दुनिया से नहीं लेंगे तो कैसे बनेगा।
हम्म। हम्म
जैसे मैथमेटिक्स ही है, मैथमेटिक्स क्यों मुश्किल लगता है, इतना मुश्किल थोड़ी है, इसलिए कि मैथमेटिक्स जिस तरह पढ़ाया जाता है फ़ैयाज़ साहब, उसको पढ़ाने में ह्यूमन एंगल गायब हो जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो जो हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी है, ठोस ज़िंदगी, उससे जोड़ के अगर पढ़ाया जाए तो मैथमेटिक्स का कोई मसला नहीं, उससे जोड़ के नहीं पढ़ाते।
जी। हम्म। हम्म
नंबर से नंबर तक का सफ़र रह जाता है, फार्मूले से फार्मूले तक का सफ़र रह जाता है। एक जुमला मैं आपको, मैं ये ये मुझे याद रहता है, मैंने मौत की किताब में लिखा था कि <clears throat> जिसके बारे में बहुत यानी बाहर भी और आसिफ फ़र्रुख़ी ने लिखा कि भाई ये इस तरह, तो एक ज, वो एक जगह अब देखिए उसमें बयानिया है, वो बिल्कुल सब्जेक्टिव बयानिया है, लेकिन तजरीदी नहीं है।
जी। हम्म।
आप देखें कि मौत मौत की किताब तज, बिल्कुल तजरीदी नहीं है, नेमत–ख़ाना भी तजरीदी नहीं है, नया नाविल आ रहा है अरसलान बैदाद, वो भी तजरीदी नहीं है।
हम्म। जी। हम्म
वो ये कहता है कि अरे मैंने जो गुनाह किए, मैंने बड़े गुनाह किए, अब ये उसकी खुद कलामी है।
हम्म हम्म।
आने जो, जो मैंने जो भी गुनाह किए वो ऐसे गुनाह किए जो उन फलों की तरह थे जिनकी जिनकी गुठलियाँ होती हैं।
हम्म। हम्म।
वो उन फलों की तरह थे जिनकी गुठलियाँ होती हैं, और गुठलियाँ जो होती हैं वो फल खा लेने के बाद आपके सामने प्लेट में, आपके मुंह की राल में लिपटी हुई आपके सामने पड़ी रहती हैं, और जय जय आप आपने कितनी जामन खाई हैं वो गुठलियाँ गिन सकते हैं कि आपने आठ खाई हैं कि दस खाई हैं कि बारह खाई हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो जामन खाने के बाद भी वो गुठलियाँ ये बता देंगी, एक एक फेरिस्त है आपके साथ जो आसेब की तरह आगे आपके पीछे लगी रहेगी।
हम्म। हम्म।
वो कहता है कि मेरी ज़िंदगी में या मेरे मतलब मुक़द्दर में ऐसे गुनाह क्यों नहीं आए जो जो कि गूदेदार फलों की तरह होते, जिनमें हड्डियाँ नहीं होती, जिनको खा के मैं भूल जाता, मेरे पीछे कोई गिल्ट नहीं हाँ मेरे मेरे ज़मीर पे बोझ ही नहीं होता, ऐसे ऐसे गुनाह क्यों नहीं आए जिनको करके मैं भूल जाता।
जी। हुँ। हुँ, हुँ।
एकदम रिश्ता बाहर की चीज़ से जुड़ जाता है, फलों से जुड़ जाता है।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
या वही किरदार एक जगह कहता है कि मैं तो तमाम ज़िंदगी एक ऐसी फ़िल्म देखता रहा
हुँ।
जिसके जो कैप्शन आते थे वो किसी दूसरी ज़बान में थे, लेकिन जब उसमें कुछ टेक्निकल ख़राबी ऐसी पैदा हो गई थी कि डायलॉग में और कैप्शन में दूरी पैदा हो गई थी कि जब तक डायलॉग आता था तो वो कैप्शन कोई और होता था, वो मतलब उसके आगे का कैप्शन होता था और जो विजुअल होता था वो उसके आगे का होता था।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। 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 जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो इस तरह तमाम ज़िंदगी जो है वो मैं एक ऐसी फ़िल्म देखता रहा जिसमें कोई टेक्निकल ख़राबी आ जाने की वजह से उसके मंज़र, उसकी आवाज़ और, और उसके जो वो था क्या मतलब जो उसके कैप्शंस आते थे उसमें कोई तालमेल नहीं रहा।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
तो इसलिए जो है वो मेरा बेड़ा गर्क हुआ और मैं ज़िंदगी को बिल्कुल नहीं नहीं समझ सका।
हुँ।
ज़िंदगी मेरे लिए एक ऐसी फ़िल्म की तरह थी जिसको मैं समझ। अब यहाँ पर ये मैंने ठोस बयानिया लिखने की कोशिश की है, मैंने उस तरह लिखने की कोशिश नहीं की है मतलब किसी तरह।
हुँ, हुँ। हुँ। ये फ़र्क बड़ा साफ़ दिखता भी है। अच्छा मैं इसके तर्जुमे पर जिसके लिए इसको जेसीबी प्राइज़ मिला अ, बहुत ज़्यादा बात नहीं करना चाहता लेकिन चूँकि वो होती हैं हमारे साथ या तो फिर हम उस पर बात कर दें।
जी जी।
लेकिन मैं चाहता हूँ कि चूँकि आपने ये लिखा है ओरिजिनली और वो तर्जुमा भी देखा है, तो वो किस तरह से आपको लगता है कि एक तख्लीकी रवैये को तर्जुमे में बहाल किया गया? या कितना जैसे कहते हैं कि आम तौर से लोग लिखने वाले जो या तख्लीक़कार होते हैं, वो सैटिस्फाई नहीं होते हैं कि उस तरह से नहीं आया यहाँ चीज़ें या हमारे कहे को उस तरह से अदा नहीं किया गया माफ़ी ज़मीर को। ये कि मतलब क्या मतलब एक्सपीरियंस रहा आपका उनके साथ?
बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा और उसकी वजह एक तो ये भी थी कि चूँकि फ़ारूक़ी साहब से हमारे बिल्कुल घरेलू ताल्लुकात थे तो हमारा बिल्कुल मिलना जुलना तो हमारा था ही और फिर चूँकि वो जामिया में इंग्लिश की प्रोफेसर थी और मैं यहाँ उर्दू पढ़ाता था तो हमारा रोज़ का मिलना जुलना या हफ़्ते में एक बार तो मिलना होता ही था।
जी। बारह प्रोफ़ेसर हाँ।
तो जब वो ट्रांसलेशन करते थे तो हम लोग आपस में डिस्कस करते थे, उनको कोई डाउट होते थे तो मैं क्लियर करने की कोशिश करता था, मुझे कोई डाउट होते थे तो वो क्लियर करने की कोशिश करती थी।
हुँ, हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ।
तो ये एक तरह की जुगलबंदी हम दोनों के बीच में कायम हो गई, क्योंकि वो दूर नहीं थी हमसे, वो वहीं हम लोग कहीं भी बैठ जाया करते थे, कमरे में किसी या पार्क में बैठ गए, बेंच में बैठ गए।
जी। हुँ, हुँ। हुँ।
तो उस तरह से ये हुआ कि वो देखिए ये आप मानकर चलिए कि कोई ये नहीं कह सकता कि ट्रांसलेशन इज़ द रिक्रिएशन, वो रिक्रिएशन तो है ही नहीं और वो क्रिएशन भी नहीं है, लेकिन वो आपकी दुनिया को दूसरी दुनिया तक लेके जाने का काम करता है।
जी। हुँ। हुँ।
तो वो एक तरह का ट्रांसपोर्टेशन है।
हुँ, हुँ।
अब आपकी दुनिया को कोई भी मुतरज्जिम कितनी बग़ैर कोई आ, मतलब उसको गज़न पहुँचाए, बग़ैर वो टूटे फूटे किसी चीज़ के, कोई चीज़ है आपके पास बहुत नाजुक सा कोई शीशे का कोई कोई शो पीस है और उसको यहाँ से लेके वहाँ तक जाना है तो ये डर लगा रहता है कि कहीं बीच में टूट ना जाए, डिस्टार्ट या या कहीं ख़राश ना पड़ जाए।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो आपकी दुनिया को दूसरी ज़बान की दुनिया तक या दूसरी दुनिया तक ले आना, जहाँ दूसरा कल्चर है, जहाँ दूसरा सक़ाफ़त है, जहाँ पर रीडिंग के तरीक़े अलग हैं, जहाँ पर राइटिंग के तरीक़े अलग हैं, वहाँ आप ले जा रहे हैं कि नहीं ले जा रहे हैं।
हाँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
अगर वहाँ आप कामयाबी से लेके आपने पहुँचा दिया तो ये मुतरजिम का कमाल है।
हाँ, असल में इसलिए पूछ रहा था ये सवाल कि ये कोई जी, सॉरी मतलब मैं इसलिए पूछ रहा था ये सवाल कि ये कोई सीधा-साधा बयानिया नहीं है, कि आपको कोई जुमला उठाना है और उसको ट्रांसलेट करना है।
तो ये उन्होंने किया।
इसको कहीं न कहीं मतलब तरसील की उस हद तक या उस सतह तक ले जाना है जो कम से कम तख़्लीक़कार को भी एक हद तक सैटिस्फाई करे कि ये हमने लिखा था। तो इसी तरह का एक्सपीरियंस रहा।
हाँ, मैं पूरी तरह से सेटिस्फाई रहा। जैसे अब हम लोगों का बीच बीच में छोटे छोटे कुछ और भी लफ्ज़ होते थे कि उससे भी बदल जाएगा।
जी, जी।
जैसे हमने रोटियाँ लिखी थी इसके अंदर हर जगह के दो रोटियाँ जो हैं वो चाँद की तरह चमक रही हैं और वो मैं दो रोटियाँ लेके वो आ रही है, इस तरह की रोटियाँ बहुत जगह हैं इस्तेमाल।
हाँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ।
तो उन्होंने रोटियों की जगह हर जगह चपाती लिखा है, आप देखिए इंग्लिश में।
वाह! हाँ।
तो उन्होंने मुझसे कहा कि खालिद साहब मैं इसको इसको चपाती कर रही हूँ।
जी।
तो मैंने कहा क्यों?
हुँ। हुँ।
तो बोले ये इंग्लिश में जब रोटी के लिए जाएगा ना तो वहाँ रोटी की कॉन्सेप्ट अलग है, अगर वहाँ समझाएंगे तो फिर वो ब्रेड हो जाएगी, क्योंकि वो उसका एक ट्रांसलेट, और जैसे ही ब्रेड कहेंगे आप तो आपका तो सारी कॉन्सेप्ट ख़त्म हो जाएगी कि दो वक्त की रोटी, वो दो वक्त की रोटी अलग चीज़ हो गई, मुहावरा है, ब्रेड नहीं हो सकती वो।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
लेकिन चपाती जो खालिस इस वक्त बोले इंडियन वर्ड है और उसको ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अंदर अब शामिल कर लिया गया है, उससे एकदम क्लियर हो जाता है कि चपाती क्या चीज़ हो सकती है।
बिल्कुल। हुँ।
रोटी से वो वो मतलब लोफ की तरफ चले जाएंगे कभी, और कभी वो जो डबल रोटी है उसकी तरफ चले जाएंगे, कभी बन की तरफ चले जाएंगे।
हुँ, हुँ।
तो वो बोले वो हम रोटी नहीं लिख पाएंगे, रोटी से वो बात बनती नहीं।
हुँ।
तो मैंने कहा ठीक है आप करिए, मेरी भी बात समझ में आ गई। या या जैसे चूल्हा है तो हर जगह चूल्हा ही लिखा गया है, इंग्लिश में चूल्हा लिखा गया है, तो उसकी कोई इंग्लिश नहीं की गई, हर्त नहीं लिखा गया उसके लिए, चूल्हा ही लिखा गया।
हुँ, हुँ। जी। अच्छा ख़ैर ये अ, हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा अब तो ये हिंदी में भी आ रहा है हमारे सामने ये आ चुका है। अ, उसके साथ क्या एक्सपीरियंस रहा आपका हिंदी वाले अ, अनुवाद के साथ?
हाँ, वो वो तो उसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि वो दोनों की ग्रामर एक है।
हाँ, मैं इसलिए पूछ रहा हूँ। हुँ, हुँ।
उसमें तो खाली जो मुश्किल लफ्ज़ हैं उर्दू के मुझे लगता है उनको मतलब ये कि वो हिंदी में कर दिया गया, और तो चूँकि एक ही ग्रामर है दोनों की तो कोई मसला नहीं पैदा, एक ही कल्चर है बिल्कुल, तो उसमें कोई मसला नहीं।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
वो तो ये है कि जब दूसरे कल्चर तक जो बिल्कुल अजनबी कल्चर है वहाँ तक आप जब उसको लेके जा रहे हैं।
जी।
अब जैसे उसमें है कि वो अपने ही घर में, पहला जुमला इसका ये जो नावल शुरू होता है कि वो अपने ही घर में एक उदास काले चोर की तरह दाखिल हुआ, ये पहला जुमला है नावल का।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
लेकिन जो ट्रांसलेशन है उसमें ट्रांसलेशन इस तरह किया गया है कि वो अपने घर में मेलनकोली थीफ की तरह दाखिल हुआ। मतलब he entered in own house as a melancholy thief.
हम्म। हम्म।
तो उदास तो मेलनकोली में आ गया, लेकिन मेलनकोली का लफ्ज़ जो एक एक तरह का अगर वहाँ पे मेलनकोली की जगह सैड लिख दिया जाता तो नहीं होता, या डिप्रेस लिख दिया जाता तो नहीं होता, लेकिन काला चोर हटा दिया गया।
हम्म। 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 हम्म।
क्योंकि काला चोर खालिस उर्दू का मुहावरा है जो उस ऑडियंस तक पहुंचेगा ही नहीं, क्योंकि काला चोर के साथ हमारे साथ कुछ एक शर्मिंदगी का भी तसव्वुर है जो हम उन्हें नहीं नहीं समझा पाएँगे।
हम्म। हम्म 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 हम्म
ब्लैक थीफ वो कुछ जासूसी सी चीज़ और कुछ हरर सी चीज़ हो जाएगी।
जी। हम्म
तो ये तय हुआ कि भी इसको हटा दो, कहीं इससे इनको कन्फ्यूज़न हो ब्लैक थीफ से, क्योंकि वो उर्दू का ख़ास मुहावरा है।
हम्म हम्म
तो जैसे कहते हैं ना भाई कौन, तो कहते हैं मैं काला चोर, तो उसमें सेंस ऑफ ह्यूमर है।
हम्म हम्म
वो सेंस ऑफ ह्यूमर ये यहाँ से गायब करके थोड़ा सा मेलनकोली थीफ तक लाया गया।
हम्म हम्म
इस तरह की बहुत सी चीज़ें हैं।
हम्म। अच्छा मैं ज़रा सा अब ये आऊँ कि अब अंग्रेज़ी में है हमारे सामने या हिंदी में भी है और ओरिजिनली उर्दू में भी है तो ज़ाहिर है कि अब ये इसके मतलब रीडरशिप अलग तरह की हो गई है या अलग अलग तरह के लोगों के बीच पहुँचेगी। मैं ख़ास तौर से उर्दू के हवाले से जानना चाह रहा हूँ कि इस तरह के बयानिया के लिए जिसको आप ठोस बयानिया कहिए या अपनी तरह का बयानिया कह लीजिए आप वो ज़हनी तरबियत की है क्या हमने अपने पढ़ने वालों की कि वो इस तरह के बयानिया से बहुत ढंग का मुकालमा कर पाएँ?
देखिए, ये सवाल अक्सर लोग पूछते हैं और मुझे लगता है कि इस सवाल में एक बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न है और इस सवाल को लेके जो है वो शायद हम सब लोग एक बुनियादी बात नहीं समझ रहे हैं।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
और बुनियादी बात यह है कि लिखने वाले का ये मसला नहीं है, ये मसला ही दरअसल नक्कादों का है।
नहीं है मसला बिल्कुल। हम्म।
नक्काद किस मनसब पे हैं?
हम्म
अगर मैं भी नक्काद की तरह कुछ लिखूंगा तो मेरा काम ये होगा कि जो छुपे हुए मीनिंग उसके हैं, क्योंकि नक्काद कौन होता है?
हम्म। हम्म
नक्काद कोई ऊपर से आसमान से आई कोई चीज़ नहीं होता, एक, एक मतलब टर्म बना दिया।
हम्म।
नक्काद जो है वो एक ट्रेंड रीडर है, तरबियत याफ्ता कारी है, जो पूरी अदब की रिवायत, उसकी उसकी खुसूसियात किसी फ़न पारे की, उसकी जो फाइनल एलिमेंट हैं उसकी खूबियाँ, उससे वो बेहतर तौर से वाकिफ़ होता है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
और जब ये सोसाइटी बिल्कुल सिंपल थी तब तब तो किसी नक्काद की ज़रूरत भी नहीं थी।
हम्म हम्म।
मतलब जो कुछ मतलब लोक कथाओं के ज़माने में कोई बीच में तो नक्काद था नहीं कोई, क्योंकि जो कुछ कहा जा रहा है वो सीधा सीधा राइटर तक पहुंच रहा है।
सही बात है। हम्म। हम्म
नक्काद तो उस दिन पैदा हुआ जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आने के बाद और सनती इनकलाब आने के बाद बड़े पैमाने पे ज़िंदगी पेचीदा हुई और फ़र्द अपनी दुनिया के अंदर अकेला हुआ और कुछ कम्युनिकेट नहीं हो सका।
हम्म। हम्म हम्म।
तब नक्काद का ये फ़र्ज़ था कि भाई वो बताए जो, और नक्काद कौन था? नक्काद भी एक रीडर ही है, लेकिन वो वाकिफ़ है अदब की तमाम खूबियों से, उसके टूल्स से वो वाकिफ़ है।
हम्म। हम्म।
तो ये नक्काद का काम है बेसिकली, वरना तो देखिए कोई भी लिटरेचर फिर तो कभी गिरोह नहीं करेगा, क्योंकि अगर हम यही लिखना, वही लिखेंगे जो कि आप तक पहुँचे तो आप कौन?
हाँ।
मतलब सवाल ये है कि फिर आप में भी तो हमें ये सोचना पड़ेगा कि हम किसके लिए लिख रहे हैं, क्योंकि अवाम भी तो हज़ार तरह की है, कुछ कम पढ़े लिखे, कोई ज़्यादा पढ़े लिखे, और मतलब किसी का ज़ौक़ कुछ, किसी का ज़ौक़ कुछ,
हुँ। हुँ। असल मैं हाँ, असल मैं ये चाह रहा था कि जो ज़हनी तरबियत के इदारे हो सकते हैं हमारे यहाँ, चाहे वो हमारे कॉलेज हों या इस तरह की दूसरी तमाम च हाँ, चीज़ें हों, तो शायद अब भी हम निसाबों में अ, वही चीज़ें मतलब एक तरह से कह लें कि मैं रिवायती ना भी कहूँ तो
वही है। पचास साल पुराने नोट से पढ़ाया जाता है।
जी, तो फिर वो वो तरबियत वो कैसे मतलब होगी उनकी?
तो एक तो यूनिवर्सिटी की तरबियत हो गई और एक ये तरबियत हो गई कि आप कोई मजमून लिख रहे हैं दूसरे लोगों के लिए, तो आप मतलब उसको सिरे से रिजेक्ट कर रहे हैं, तो आप तो आम आदमी की सतह पे खड़े हुए हो।
जी। हुँ। हुँ। हुँ।
आप कह रहे हो कि रीड मतलब राइटर को ऐसा लिखना चाहिए जिससे जो, जो कि रीडर तक पहुँचे, तो राइटर के सामने रीडर कहाँ होते हैं कि कौन सा रीडर भाई, इनविजिबल हूँ मैं, मैं, मैं तो जब कहानी लिख रहा हूँ मुझे क्या मालूम कि उसको कौन, कौन पढ़ेगा, वही उसको कोई भी पढ़ सकता है।
हुँ। कौन-सा रीडर? बिल्कुल। हुँ, मुझे हुँ। हुँ।
अब उस वो अपने जो भी पढ़ने वाले हैं, तो अदब के स्कॉलरों को अदब के बारे में बताने का फ़र्ज़ तो बुनियादी तौर पे रीडर का होता है ना।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
और ये चीज़ आप देखिए फिल्म्स में कितनी साफ है कि फिल्म के जो रिव्यूज़ लिखे जाते हैं उन पे सब कुछ डिपेंड होता है कि वही तो आपको बताएंगे ना कि इस, इस फिल्म के क्या फाइनल एलिमेंट हो सकते हैं।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
फिल्म बनाने वाला तो आके कहेगा नहीं कि हमने, तो इसलिए ये सारी बातें हैं क्योंकि आपका ये नक़ाद का काम ये है कि कारी की ज़हनी सतह को बुलंद करे और जो चीज़ उसकी समझ में नहीं आ रही है, हमने तो ऐसे ही सीखा है, ठीक है, हमने जब, जब हमने कफन बिल्कुल शुरू में पढ़ा होगा तो मतलब हमने उसको कहानी की तरह पढ़ लिया होगा, लेकिन ये बहुत बाद में जब हमने कफन के ऊपर बड़े लोगों के मज़ामीन पढ़े और बड़े जो मतलब जो रियल जो नक़ाद थे उसमें हमने पढ़े, तो हमें उस वक्त उस कहानी के जौहर खुले।
हुँ, हुँ। हाँ। हुँ। बुलंद। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
तो अगर वो ये सोचते प्रेमचंद लिखते वक्त के ये तो पहुँचेगा नहीं, लोग मादा वर्ग घेसू, तो तख्लीकार का, और तख्लीकार को अपना काम मतलब करने दीजिए, उसको लिखने दीजिए, वो आपकी सतह पे क्यों आएगा?
हाँ, ये तख़्लीक़कार का मसला ही नहीं है। हुँ, हुँ। हुँ।
आप पढ़ने वाले हैं, आप उसकी सतह पे आने की कोशिश कीजिए।
हुँ, हुँ।
इसी में एक क्या वो कहते हैं ट्रिलिंग, ट्रिलिंग का एक कौल मैंने इसमें डाला है, बहुत मशहूर मतलब वो नाकिद हैं, उन्होंने इतनी उम्दा बात कही है कि हमारी क्या मजाल कि हम किसी अच्छी किताब को रद्द करें, ये तो अच्छी किताब ही होती है जो हमें रद्द करती है।
हुँ। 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 जी, ये किताबें हाँ, हमें रद्द कर देती हैं।
मेरा ख्याल है ये, ये बात बिल्कुल साफ कर देगी इस चीज़ को।
बहुत सही। अब जो आपका नया नॉवेल आ रहा है अरसलान और बोहज़ाद बहज़ाद, तो ये किस तरह का है मतलब हमें क्या तवक्को पालनी चाहिए उसमें कि किस तरह के मौज़ूआत हमें मिलेंगे?
बेहज़ाद।
अ, चूँकि उस्लूब की सतह पर तो मुझे मालूम है कि आपने फिर कुछ अनोखा ही वहाँ एक नए उस्लूब में या नए स्टाइल में बात कही होगी।
<laughs>
मौज़ूआत की सतह पर मेरी दिलचस्पी है कि वहाँ अब हम क्या पढ़ने वाले हैं?
अब देखिए वो तो मतलब कुछ किरदार हैं, दो किरदार हैं, अब उन पर उन किरदारों पे क्या बीती है, मतलब बेसिकली वही उसकी कहानी है।
हाँ। हुँ, हुँ।
और मैं ऐसे कह सकता हूँ कि ख्वाब, हकीकत और वहम, वाहमा, शाइबा इसकी जो हमने बना रखी हैं, जो इनकी सरहदें बना रखी हैं या जो इसमें फ़र्क हम करते हैं, तो टोटल ज़िंदगी को अगर आप देखें, ज़िंदगी को उसकी अपनी सालमियत में या उसकी टोटलिटी में देखें तो ये सरहदें टूटती हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
तो ये उन टूटती हुई सरहदों की एक एक तरह से दास्तान है कि हकीकत और इल्तिबास और इल्तिबास और हकीकत और ख्वाब और वहम और ये सारी चीज़ों के जो हमने अपनी सेल्फ डेफिनेशंस बना रखी हैं कि ये चीज़ ख्वाब है, ये चीज़ गैर हकीकी है, ये चीज़ हकीकी है, इन मफरूज़ों के ऊपर कहीं एक सवालिया निशान लगाता है ये नावल।
हुँ। हुँ, हुँ। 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 अच्छा। हुँ, और अभी क्या लिख रहे हैं?
बस ये इसके बाद कुछ लिखा नहीं है, ये बिल्कुल नावल अभी ताज़ा आ गया। इस नावल को लिखने के बाद, नेमत खाने को लिखने के बाद फिर मैंने ये अरसलान और बैदास से पहले ये खंजर में, ये खंजर पानी में लिखा था,
हुँ। हुँ। हाँ, पानी में। हुँ।
तो वो भी काफ़ी मशहूर हुआ वो, वो मतलब नावल, और वो एक उसकी आर्काइवल वैल्यू भी हो गई क्योंकि वो पेंडेमिक पे लिखा हुआ शायद शायद क्या मतलब मैं शायद ही कहूँगा कि मेरे पास सामने कोई चीज़ नहीं आई है तो शायद का लफ्ज़ इस्तेमाल करना ठीक है कि पेंडेमिक पे उर्दू में कुछ नहीं है, एक दो कहानियाँ हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
और या डिप्टी नज़ीर अहमद का जो नावल है इसका नाम है तौबतुन नसूह, तो तौबतुन नसूह की शुरुआत में हैज़ा फैलता हुआ दिखाया गया है।
हुँ। जी। हुँ, हुँ, हुँ।
इसके अलावा सारी जो यहाँ की रीजनल लैंग्वेजेस हैं, पंजाबी, मराठी, बंगाली, तमिल, सब में महामारियों पे काफ़ी लिखा गया।
हुँ, हुँ।
स्पेनिश फ्लू जो 1922 में फैला था, उस पर बहुत आपको कहानियाँ मिलेंगी, बहुत चीज़ें आपको मिलेंगी।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
मीज़ल्स जो फैलती थी, स्मॉल पॉक्स, चिकन पॉक्स जो उससे बहुत आपको कहानियाँ मिलेंगी, नावल मिलेंगे। उर्दू में नहीं। ये मुझे ऐसे मालूम हुआ कि एक पूरा प्रोजेक्ट है जो कि पटियाला यूनिवर्सिटी के अंदर एक प्रोफेसर हैं, तो उन्होंने ये तमाम इंडियन जो मतलब रीजनल लैंग्वेजेस हैं उनमें से ऐसी चीज़ों को सिलेक्ट करना चाहा और कर रही हैं और कर लिया है वो काम कि जो पेंडेमिक पे हो।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
और उस
मुझे एक कहानी याद आ रही है बेदी की, वो क्वारंटाइन करके।
हाँ, तो वो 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 एक छोटी कहानी है और वो भी बहुत तरह वो अलामती ज़्यादा है, ठीक है आप।
हाँ। हाँ, छोटी-सी कहानी है, हाँ। हुँ, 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 हुँ।
तो इस तरह की चीज़ या वो डिप्टी नज़ीर में तो बहुत पहले या उस ज़माने में आ, क्या था कि वो फ़साना नादर जहाँ नाम से एक वो मतलब छोटी मोटी से एक वो नावल नुमा चीज़ छपी थी, उसमें एक लाल बुखार का जिक्र है।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। जी।
लेकिन ये तो बहुत पुरानी बात हो गई।
पुरानी बात हो गई।
अब उसके बाद आप देखिए कि जब ये जब से बाकायदा महामारियों का दौर शुरू हुआ है ना, ये पूरा 1920 और 1922 के बाद से, और प्लेग और ये और वो, तो कहानी उस तरह से नहीं है।
हाँ, हाँ। जी।
क्वारंटाइन भी देखिए वो तो वो है कि एक कॉन्सेप्ट है कि अलहदगी वाली, वो दूसरी चीज़ हो जाती है।
हाँ, हाँ। दूसरी चीज़ हो जाती।
लेकिन बाकायदा ठोस सतह के ऊपर पेंडेमिक के ऊपर कोई भी कहानी, कोई भी नावल उन्होंने छांटा उर्दू में नहीं मिला, तो वो इसी नावल को उन्होंने उसमें आर्काइव में शामिल किया है, उसके ऊपर एक राइटअप करके वो, और वो हिस्ट्री का प्रोजेक्ट है, ये लिटरेचर का नहीं है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। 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 जी, जी। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
तो ये वो वो एक उसकी हिस्टोरिकल मतलब इम्पोर्टेंस है उसकी। तो वो नावल मैंने लिखा था, छोटा सा नावल है वो, 130 140 पेज का।
अच्छा ये अब बहुत आखिरी हिस्से में कि इन दिनों पढ़ क्या रहे हैं आप?
अब पढ़ता हूँ तो मैं मतलब कुछ ना कुछ वो पढ़ता रहता हूँ। मैं आजकल साइंस के कुछ मज़ामीन पढ़ रहा हूँ, कुछ फ़लसफ़ा को मैं लगातार पढ़ता रहता हूँ, फ़लसफ़े के सेमिनारों में भी जाता रहता हूँ।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो आजकल मैं जो हूँ वो लेविनास एक फ़लसफ़ी गुज़रे हैं बहुत, तो और वो मतलब उनकी कुछ थ्योरीज़ को, जो उनकी एक थ्योरी है वो human comedy and divine comedy, इसमें क्या फ़र्क है, इसको मैं आजकल देख रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ और उसकी रोशनी में उन्होंने शेक्सपियर के ड्रामों को देखने की कोशिश की है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
तो वो सब चीज़ें पढ़ रहा हूँ, फ़िक्शन नहीं पढ़ रहा हूँ आजकल किसी को भी तरह का।
अच्छा।
हाँ, अभी मतलब
जी, जी। जी, अब एकदम आखिरी सवाल बल्कि आप उसको सवाल कह लें कि एक तख़्लीक़ के तौर पर अलग-अलग वक़्त में लोगों ने उसको अलग-अलग तरह से देखा है। आप क्या समझते हैं उसकी सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी क्या है?
उसकी सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है कि एक तो वो अपने अहद से जो है, जो उसका अपना समय है, उससे कटे ना।
हुँ। हुँ। हुँ।
और कोई भी चीज़ तफरीह के लिए ना लिखे, कोई भी चीज़ इसलिए ना लिखे कि ठीक है ये मतलब पसंद आएगी, बल्कि उसको रिस्क लेना चाहिए, अपने ज़माने को और अपने अहद को महसूस करना चाहिए।
हुँ। हुँ, हुँ।
और महसूस करने का मतलब उसका ये नहीं है कि उसकी रिपोर्टिंग करे वो, बल्कि उसको महसूस करके उसको आर्ट की शक्ल में उसको ढालने की कोशिश करना चाहिए और बहुत ईमानदार होना चाहिए।
हुँ। हुँ।
उसको जो जो भी चीज़ लिखना चाहिए वो पहले बीस बार अपनी रूह से पूछे कि तुम ऑनेस्ट हो यहाँ, अगर तुम ऑनेस्ट हो तो तुम लिखो।
हुँ। हुँ।
तो अकाउंटेबिलिटी बहुत होनी चाहिए उसकी लिखने के लिए, और रीडर की परवाह करनी नहीं चाहिए।
हुँ। हुँ, हुँ।
और ये कि हसास तो होता ही है, मतलब ये कि कोई भी लिखने वाला जो होगा, जो भी फ़नकार होगा, वो अपने माशरे का सबसे हसास फ़र्द तो होता है।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ। बिल्कुल।
लेकिन इस एहसास को और और इस हिस्सियत को आर्ट बनाने का काम हर आदमी नहीं जानता है।
जी।
तो इसको आर्ट बनाने की कोशिश करना चाहिए।
हुँ, हुँ।
तो जो तख्लीक़कार हैं उनको अपने लिखे पे आशिक नहीं होना चाहिए, पहली बात तो ये है।
हुँ।
नरगिसियत का शिकार नहीं होना चाहिए, उनको पढ़ना बहुत चाहिए, उसके बिना आप लिख नहीं सकते।
नहीं होना चाहिए, हाँ। हुँ, हुँ।
इसका मतलब पढ़ने का ये मतलब नहीं है कि आप उनका असर करके उनकी तकलीद करेंगे।
हुँ।
पढ़ना आपको एक जंगल में घुमाना है, दरअसल एक जंगल है और आप उसमें घूमिए।
जी। हुँ।
तो जब आप पूरा जंगल घूम लेते हैं उसके बाद जब बाहर आप आते हैं तो आपको फिर बदले हुए महसूस होते हैं आप। जैसे मैं ये कहता हूँ कि जब आप समंदर के किनारे खड़े हों और इससे पहले जो आपके मोहल्ले की नाली थी वही मतलब उसी का पानी आपको नज़र आता था, उसी को फलांगना मुश्किल था।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
जब आप एक बार देख लेते हैं समंदर को, उसके बाद फिर देखिए कि अब आप क्या लिख सकते हैं।
हुँ। हुँ, हुँ।
और जो दुनिया में लिखा गया है कहीं ऐसा तो नहीं कि आप उसकी कॉपी कर रहे हैं।
हुँ।
कॉपी करने का मतलब मेरा बिल्कुल सीधा सीधा नकल नहीं है, लेकिन वही चीज़ के ज़्यादातर यही हो रहा है, मक्खी के ऊपर मक्खी डाली जा रही है, क्योंकि वो डर बहुत है।
हुँ। हुँ।
तो बोल्ड बहुत होना चाहिए तख्लीक़कार को, उसको रिस्क लेना चाहिए, उसको बिल्कुल परवाह नहीं करनी चाहिए कि उसकी कोई चीज़ पसंद की जाएगी कि नहीं की जाएगी।
हुँ।
कारी समझेगा, और ये तो बिल्कुल नहीं समझना चाहिए कि इसको कारी नहीं समझेगा।
नहीं समझेगा, हाँ।
कारी के समझने का कोई मसले नहीं, कारी पैदा हो जाएगा आप लिखिए तो सही, कारी पैदा हो जाएगा।
मसला बिल्कुल। हुँ।
दुनिया में कोई ऐसी चीज़ नहीं जिसका कारी पैदा नहीं हुआ है।
हुँ।
बोरखेज जो राइटर है उसने एक जगह लिखा है कि मेरे कारी सिर्फ चालीस थे,
हुँ।
चालीस लोगों, मेरे तो सिर्फ चालीस कारी हैं, फोर्टी, लेकिन बस ये वो, वो उसका कहना है कि ये बहुत ज़्यादा है ये।
हुँ। हुँ।
तो उसकी परवाह नहीं करना चाहिए, कोई ना कोई कारी आपका पैदा होगा। और कारी का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि वो आपको पसंद कर, वो मतलब वो जो कि जो आपको एकदम इसको पढ़ के कहे कि भाई वाह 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 वाह, बल्कि कारी का मतलब ये होगा आपको अपने दुख दर्द में और तख्लीकी कर्म में जो शामिल हो उसी को कारी कहिए, वरना और बहुत से कारी आपकी कितनी भी तारीफ़ करते रहें किसी तख्लीक कार की, उसको उसको हमेशा उस पर खुश नहीं होना चाहिए, उसको शक व शुबे से देखना चाहिए।
हुँ, हुँ। हुँ।
देखना ये चाहिए कि क्या वो उस कर्म में शामिल हुआ।
हुँ।
अपनी तारीफ़ कभी नहीं चाहिए, मतलब तारीफ़ तारीफ़ बहुत ही गलत चीज़ है किसी मतलब राइटर के लिए।
जी, जी, जी। हाँ।
तारीफ़ नहीं होना चाहिए, उसको समझने की कोशिश करनी, उसको लिखना ऐसा चाहिए।
जी, जी।
हम्म।
तो हालाँकि हम जितनी बात करना चाह रहे हैं वो वक़्त की तंगी की वजह से मुमकिन नहीं है, लेकिन बहुत-बहुत शुक्रिया आप इस बातचीत के लिए तशरीफ़ लाए।
आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया जी, बहुत।
जी, जी।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।